तो मैं आज आपको इसके साइड इफ़ेक्ट्स बताऊंगा, तो चलिए let's start. इसका जो ब्रांड नेम है वो calpol है और जो इसका जेनेरिक है एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट वो Paracetamol है। इसकी जो tablet है वो 500 mg की है और इसके जो मैन्युफैक्चरर है वो ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन है। अब चलें इसके अब कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स देख लेते हैं। जो सबसे ज़्यादा इसके होते हैं वो होते हैं, उसमें ज़्यादा नोज़िया हो जाता है, वॉमिटिंग हो जाती है और कॉन्स्टिपेशन वगैरह हो जाती है। नोज़िया यानी कि मतली, वॉमिटिंग यानी उल्टी, कॉन्स्टिपेशन कब्ज़, डायरिया हो सकता है जिसमें मोशन वगैरह, स्किन रैशेज़ भी हो सकती हैं इससे, जो डिफरेंट किस्म की रैश हो जाती हैं वो हो सकती हैं इससे, इचिंग हो सकती है, खुजली हो सकती है, फैटीग यानी कि बहुत ज़्यादा थकावट, लॉस ऑफ एपिटाइट भूख ना लगना ये भी हो सकती है, डार्क यूरिन पेशाब जो है वो थोड़ा डार्क किस्म का आना, क्ले कलर्ड स्टूल्स आ जाना, जॉन्डिस भी हो सकता है इसमें जिसमें स्किन और आइज़ जो होती हैं वो येलो येलोइश हो जाती हैं, ब्लिस्टर्स हो सकते हैं, छाले हो सकते हैं इससे, एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं इससे, ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम जिसमें ख़ासतौर एनीमिया इससे हो सकता है। और दूसरा ये लिवर और किडनी डैमेज भी करता है यानी हेपेटोटॉक्सिसिटी भी कर सकता है, गैस्ट्रिक माउथ अल्सर भी कॉज कर सकता है ये, और अनयूजुअल ब्लीडिंग और ब्रूजिंग कर सकता है यानी कि ब्लीडिंग वगैरह भी इससे हो सकती है। अब इसके Dangerous side effects की बात करें तो Dangerous side effects में हेपेटोटॉक्सिसिटी जिसका मैंने आपको बताया, इसमें जो है लिवर डैमेज हो सकता है, और जॉन्डिस मैंने आपको बताया जिसमें, और इससे डेथ भी हो सकती है। डेथ इस तरह से कि मल्टीपल ऑर्गन फेलियर हो जाता है इससे, जब एसिटोमाइ एसिटामिनोफेन टॉक्सिसिटी हो जाती है यानी कि Paracetamol है, इसका सिनोनियम जो होता है इसको एसिटामिनोफेन भी बोलते हैं। इससे हेपेटोटॉक्सिसिटी शदीद किस्म की हो जाती है और ऑर्गन फेलियर हो सकता है जिसकी वजह से डेथ हो सकती है। तो ये इसके बहुत ख़तरनाक साइड इफ़ेक्ट्स है ये। बाकी ओवरऑल ये बहुत अच्छी मेडिसिन है और ये बहुत सी चीज़ों में यूज़ होता है, जिस तरह different mild to moderate pain वगैरह उसके अंदर ये यूज़ हो रहा यूज़ हो रही होती है और भी बहुत सी इंडिकेशंस हैं। तो अब इसका सॉल्यूशन क्या है और ये इसके साइड इफ़ेक्ट जो इतने हो रहे हैं इनसे किस तरह बचा जाए। तो इससे बचने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप अपने फार्मासिस्ट और फिजिशियन से कंसल्ट करें। इसके और भी बहुत से साइड इफ़ेक्ट्स हैं तो उनके लिए और इसके यूजेस के कहाँ कहाँ इंडिकेश इंडिकेटेड होते हैं, कहाँ कहाँ इसको आप यूज़ कर सकते हैं, और इसके ड्रग ड्रग इंट्रैक्शंस वगैरह, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस यानी कि किन किन चीज़ों में इसको नहीं यूज़ करना चाहिए और इसको प्रेगनेंसी में या ब्रेस्ट फीडिंग में लेना चाहिए या नहीं, और खाने के बाद इसको लें या खाने से पहले, और जो दूसरी चीज़ें कि, कि आपके लिए बेहतर है या नहीं, उसके लिए या जो दूसरी चीज़ें हैं कि इसका एंटीडोट क्या है वगैरह, उन सब के लिए आप अपने फार्मासिस्ट से भी कंसल्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कॉन्ट्राइंडिकेशन जिस तरह इसकी कि किस में इसको नहीं देना चाहिए, तो इसको प्रेगनेंसी में नहीं देना चाहिए। और ड्रग इंटरेक्शंस की फॉर एग्जांपल देख लें तो ऐसे बहुत से हैं, मैं आपको थोड़े थोड़े बता रहा हूँ, और भी बहुत से हैं कि जिस तरह अल्कोहल वगैरह से इसके इंटरेक्शन होते हैं जिस जिससे बहुत ज़्यादा इसके साइड इफ़ेक्ट्स बढ़ जाते हैं। और जो दूसरी ड्रग जैसे कार्बामेज़ेपिन, फेनिटोइन और प्रीलोकेन वगैरह, आइसोनियाजिड वगैरह जैसी जो ड्रग्स हैं उनके साथ मेडिसिन के साथ इसके बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन है। तो इन सब के लिए आप अपने फार्मासिस्ट से भी कंसल्ट कर सकते हैं, वो आपको इसके बेहतर बता सकते हैं, गाइड कर सकते हैं कि क्या आया आपको इसको यूज़ करना चाहिए और इसके और मज़ीद कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट्स हैं और उनसे किस तरह बचा जाए।
अच्छा, बहुत से लोगों का ये सवाल था कि हम अपने जो ट्रीटमेंट है उसको किस तरह अप्रोच करें, हम किस तरह अपना इलाज करवाएं पहले। तो सबसे पहले मैंने ये कुछ इक्वेशन बनाई हुई है, तो आप इसको समझें। इसमें देखें पहले क्वेश्चन में कि पेशेंट डायरेक्ट मेडिसिन लेगा तो ये गलत तरीका है, इसमें इफ़ेक्ट उसको ना होने के बराबर आएगा या फोर्टी परसेंट आएगा और उसके जो साइड इफ़ेक्ट्स होंगे वो उसको तकरीबन सिक्सटी परसेंट से हंड्रेड परसेंट होंगे, बहुत नुकसान होंगे। और वो ये होगा कि आसमान से गिरा खजूर में अटका, ये वाला उसका सीन होगा कि एक बीमारी से निकले दूसरी बीमारी में पहुंच गए। अब ये इस वाली में देखें ये राइट तरीका क्या है, पहले पेशेंट जाएगा फिजिशियन या कोई भी प्रिस्क्राइबर जो भी है उनके पास, तो वो कोई भी हो सकता है जिसने भी प्रिस्क्राइबिंग कोर्स या उसका वो अहल हो तो तो आपने पहले देखना है डायग्नोसिस के आपको हुआ क्या है। फिर जब आपको पता चल गया कि आपको क्या हुआ है तो फिर आप फार्मासिस्ट के पास जाएँ ट्रीटमेंट के लिए कि अब आपने क्या मतलब यानी कि कौन सी मेडिसिन लेनी है। आपको टारगेटेड मेडिसिन मिलेगी कि आपको क्या हुआ है तो उस लिहाज से, और फिर आपको मेडिसिन मिली तो आपको इफेक्ट जो आएगा वो एटी परसेंट आएगा और इस साइड इफ़ेक्ट्स ना होने के बराबर यानी ट्वेंटी परसेंट आएंगे, और वो भी आपको एज ए काउंटर मेडिसिन दी जाएंगी जिससे वो उसका हो जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा। ठीक।
तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से फ़ायदा हुआ होगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.